Dear students, we are going to start with chapter 14 of class 8 that is chemical effects of electric current. अब आपको पता है कि इलेक्ट्रिक करंट के बारे में आप काफ़ी कुछ जानते हैं। तब जहाँ से भी करंट पास होता है तो करंट्स के बहुत सारे आफ्टर इफ़ेक्ट्स होते हैं। जैसे कि आपको पता है कि मैग्नेटिक इफ़ेक्ट भी जो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस कर सकता है, ऐसे ही केमिकल इफ़ेक्ट भी जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है, हीटिंग इफ़ेक्ट भी प्रोड्यूस कर सकता है। ये सारे आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं इलेक्ट्रिक करंट के। तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि इलेक्ट्रिक करंट के कारण कौन से केमिकल चेंजेज हो सकती हैं, कौन से केमिकल रिएक्शंस हो सकते हैं। तो इस चैप्टर में हम लोग इस सब के बारे में पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में हम इस बात पे ही फोकस करेंगे कि कौन से सब्सटेंसेस इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं और कौन से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते हैं। तो जैसे आप फिगर में देख पा रहे हैं, इस फिगर में क्या है, आप पहचान पा रहे हैं, ये कॉपर वायर है, ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है। और ये क्या है, ये डिस्टिल्ड वाटर है। Distilled water is a poor conductor of electricity. जो पानी जो बिल्कुल प्योर वाटर है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। तो इस चैप्टर में हम लोग बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, जैसे कि जो इलेक्ट्रिसिटी कौन कंडक्ट करते हैं, कौन नहीं करते हैं, क्या कारण रहता है, ये केमिकल इफेक्ट कैसे रहते हैं, इसके क्या एप्लीकेशंस हैं। साइंस में जो कुछ भी आप पढ़ते हैं वो सारा आपके आसपास ही होते रहता है, लेकिन आप उसके साथ फैमिलियर नहीं होते हैं, आप उनके बारे में नहीं जान रहे होते हैं। ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जो आपके पास ही होते रहता है, ठीक है, जो कि result of chemical effect of electric current ही है। तो हम लोग इसके साथ फैमिलियर होते हैं, इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, जो क्या है chemical effect. Let start with it. List of topic to be cover: substances as good और bad conductors, testers and its working, LED, complete and incomplete circuits, effects of currents, electrolytes and non-electrolytes, electrolysis and its applications. Let's start the chapter now. अब देखिए, we come across so many substances in daily routine, पर हमने देखा कि some substances conduct electricity and some substances do not conduct electricity. तो कितनी सारी चीज़ हम लोग देखते हैं जिसमें से कुछ में सब्सटेंसेस में से इलेक्ट्रिसिटी पास होता है और कुछ में से सब्सटेंसेस जिसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो सकता है। ओके, तो हम लोग इसको देखते हैं कि कौन से सब्सटेंसेस कौन से ऐसे हैं जो करंट फ्लो कर सकते हैं और कौन करंट फ्लो नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, ये फिगर में आप देख रहे हैं, this is a rubber. Okay, ये इरेजर है जिसको आप यूज़ करते हो रफ करने के लिए।
तो आप जानते हैं कि ये रबर जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकती है या नहीं कर सकती है, आप जानते हैं? आप जानते हैं कि ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकता है ना, इलेक्ट्रिसिटी इसमें पास नहीं होगा। सेकेंड फिगर में आपके पास क्या है, ग्लास। जैसे कि ग्लास आपको पता है बहुत कुछ में यूज़ करते हैं ग्लास का, जैसे विंडो पेन्स बनाने के लिए, है ना। तो ग्लासेस के बहुत सारे मटेरियल्स बनते हैं। तो आप लोग जानते हैं कि ग्लासेस भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। They also do not conduct electricity. Okay, in third figure we have the wood. I think you can easily recognize it. What is it? What is it? It, it is wood. Okay, wood cannot conduct electricity. Okay, ये भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। नेक्स्ट जो हमारे पास है वो क्या है, aluminium foil. What is it? Aluminium foil. Okay, and आप जानते हो कि aluminium foils can actually conduct electricity. Aluminium foil conduct electricity. Okay, the next figure we have distilled water. Next figure में हमारे पास क्या है, डिस्टिल्ड वाटर। डिस्टिल्ड वाटर का मतलब होता है प्योर वाटर। डिस्टिल्ड वाटर का मतलब प्योर वाटर होता है। ओके, तो it, it actually can not conduct electricity. ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है, हम आगे पढ़ेंगे भी इसके बारे में। Okay, in the next figure we have copper wire. We have copper wire. Okay, copper wire पता है आपको कि हम बहुत चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं और इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन के लिए इसमें इसका तो बहुत सारा यूज़ होता है। ओके, ये इसीलिए इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन में यूज़ होता है क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। ओके, now आपको पता है कि कौन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है। तो जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, जैसे कि हम कुछ सब्सटेंसेस के बारे में पढ़ा था जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते थे, और कुछ ऐसे भी पढ़े थे जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते थे। ओके, तो आपको पता है कि ये सारा जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है यहाँ पे, ये सारा क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज ये सारा जो है इनको इलेक्ट्रिकल वायर या फिर और कुछ भी जो, जो इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, है ना, वही सब्सटेंस का यूज़ होता है इसमें। ओके, जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है, ये सारा क्या है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है। ओके, जिसको हम लोग अपने घर में यूज़ करते हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। ओके, ये तो क्लियर है आपको। We come, come across so many substances, some can conduct electricity, some cannot conduct electricity. अब आगे देखते हैं, इसी बेसिस पे we, uh, we can classify the substances that whether they are allowed current to pass और whether they do not current allow to pass. तो हम लोग इसको क्लासीफाई करते हैं इनके बेसिस पे कि ये इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, अलाउ करते हैं, और ये do not allow the electricity to pass. Okay, तो हमारे पास दो प्रकार के सब्सटेंसेस होते हैं, लाइक दूसरा कंडक्टर और दूसरा बैड कंडक्टर। ओके, तो इस बेसिस पे कि करंट पास हो सकता है या नहीं हो सकता है तो सब्सटेंसेस को दो भागों में, दो कैटेगरी में क्लासीफाई किया जाता है, गुड कंडक्टर या बैड कंडक्टर। ओके, तो गुड कंडक्टर किसको कहते हैं, तो चलिए देखते हैं कि what are good conductors. नाम से ही पता लग रहा है कि good conductors are those which allows current to pass through them, जो अपने में से करंट को पास होने देता है, ठीक है, तो वो गुड कंडक्टर कहलाता है। Okay, for example all metals, जितने भी मेटल्स होते हैं, मेटल्स और नॉन मेटल्स आप लोग पढ़े हैं कि जितने भी मेटल्स होते हैं वो उसमें से करंट पास होता है। ये सारे जो होते हैं गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, as they allow current to pass through them, right. तो देखिए ये फिगर्स, ये कॉपर, कॉपर है और दूसरा एल्युमिनियम है। ये कॉपर की वायर है और ये एल्युमिनियम की फॉइल है। You know that they are metals. जैसे कि हमने बात किए थे मेटल चैप्टर में, मेटल में पढ़े थे कि मेटल जो है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, ठीक है। तो कॉपर एल्युमिनियम फॉइल जो है किसी भी फॉर्म में हम, फॉर्म में किसी भी फॉर्म में कॉपर को या फिर एल्युमिनियम को यूज़ करते हैं तो वो इलेक्ट्रिसिटी को पास करवाएगा ही। ओके, तो चाहे हम लोग उसमें हार्डली मैटर का यूज़ करें या फिर हम पतला सा फॉइल का यूज़ करें, लेकिन ये गुड कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का। ओके, ऐसे ही हमारे पास पुअर कंडक्टर्स भी होते हैं। We have poor conductors, so obviously it means which do not allow current to pass through them. Okay, जो अपने में से करंट को पास होने नहीं देता है। Okay, they are called as poor conductors. Okay, for examples wood, glass and many more. जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं कि ये वुड है और दूसरे पहले स्लाइड्स में हम लोग डिस्कस किए थे कि वुड जो है अपने में से करंट को पास नहीं होने देता है, बल्कि आपको पता है कि कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज, कोई भी तार को अगर इलेक्ट्रिक वायर को हम लोग अगर आप छूते हैं, ठीक है, तो अपने साथ वुड को भी पकड़ रखें तो जैसे कि आप नॉर्मली दे, देखे होंगे कि आपको आपके घर में आपको सब मना करते होंगे कि कभी भी गीले हाथों से इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिकल वायर को नहीं छूते हैं। क्यों? क्योंकि आप इलेक्ट्रिकल वायर को अगर छूते हो तो वहाँ पे एक चांस है कि आपको शॉक लग सकता है, इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। और इलेक्ट्रिक शॉक्स मतलब कि क्या हो सकते हैं, इससे डेथ भी हो सकते हैं, फैटल भी हो सकता है, ठीक है। कभी भी गीले हाथों से इलेक्ट्रिक वायर को नहीं छूना चाहिए, ठीक है। लेकिन आप कहते हैं कि अगर आपने लकड़ी को पकड़ रखा है या आपने रबर की चप्पल पहन रखी हो तो आपको करंट से आप करंट से बच सकते हैं, शॉक से बच सकते हैं, इलेक्ट्रिक शॉक से बच सकते हैं। ये वुड जो है, ऐसे जो ग्लास है, ऐसे जो रबर है, ये वो इलेक्ट्रिसिटी को अपने में से पास नहीं होने देता है। ओके, तो आप जो है इस केस में आप अपने आप को बचा सकते हैं। तो पुअर कंडक्टर्स कौन से होते हैं, जो अपने से इलेक्ट्रिक करंट को पास नहीं होने देते हैं, राइट। अब आगे बढ़ते हैं। अब कैसे पता लगता है कि how one can test that given substances is good और पुअर कंडक्टर।
अब ये तो हमको पता लग गया है कि कुछ गुड कंडक्टर्स हैं और कुछ पुअर कंडक्टर्स हैं। ओके, पर कैसे पता लगता है कि कौन से सब्सटेंसेस गुड कंडक्टर हैं और कौन से सब्सटेंस पुअर कंडक्टर हैं? Because we come across we very substances जिसको हम लोग लर्न नहीं कर सकते हैं, बट हम लोग को तो पता होता है कि कौन से पुअर कंडक्टर्स में होते हैं। तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर में और इस टॉपिक में। ओके, तो हम इसके यूज़ के बारे में भी पढ़ेंगे कि कौन से सब्सटेंस गुड कंडक्टर हैं और कौन से सब्सटेंस पुअर कंडक्टर्स हैं, ये भी हम लोग इसमें जानते हैं, पढ़े इससे पीछे। तो हम लोग इसको टेस्टर की सहायता से हम लोग पता करते हैं इसको। हमको एक टेस्टर की आवश्यकता होगी जो इस फिगर में आप देख रहे हैं, ये टेस्टर है ना, जो इलेक्ट्रिसिटी को टेस्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। ये रेड वाला जो दिख रहा है, this is actually a tester. Tester के बीच में देखिए कि एक यहाँ पे बल्ब लगा होता है, ठीक है। तो जैसे कि आप इसके अंदर हमने देख चेक करना था कि ये बल्ब ग्लो करता है, जलता है या नहीं, तो हम क्या किए कि इसको वायर के साथ ऐसे ऐसे किसी डिवाइस के साथ लगा दिए और इसमें साथ में एक बल्ब भी लगा दिए यहाँ पे। जैसे कि हम इसके अंदर हमको चेक करना है कि ये ग्लो करता है कि नहीं। तो टेस्टर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो टेस्ट कर सकता है किसी सब्सटेंस को कि वो कंडक्टिंग है या नॉन कंडक्टिंग है। कंडक्टिंग मीन्स वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर होगा, उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होगा, और नॉन कंडक्टिंग मीन्स इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होगा। तो ये कैसे पता लगता है कि हम इसको वायर के साथ कनेक्ट कर देते हैं, अगर बल्ब ग्लो कर रहा है तो इसका मतलब है कि ये कंडक्टिंग है, अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है तो मतलब कि ये that means कि ये कंडक्टिंग नहीं है, ये नॉन कंडक्टिंग है ना। It is a poor conductor of electricity. Okay, तो आपको पता है कि ये बल्ब ग्लो करता है कि नहीं करता है, तो इससे पता लगता है कि सब्सटेंस कंडक्टिंग है या फिर नॉन कंडक्टिंग है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Activity showing how to check that tester is working और नॉट. तो हम इसको कैसे चेक कर सकते हैं? तो जो टेस्टर हमारे पास, उसकी जो फ्री एंड्स जो होती हैं उसको आपस में हम लोग कनेक्ट कर देते हैं। जो फ्री एंड्स होते हैं टेस्टर को, उसको हम आपस में उसको कनेक्ट कर देते हैं, जो कंप्लीट करता है सर्किट को। कभी आपस में ये सारा ज्वाइन हो गया तो ये सर्किट को कंप्लीट हो गया। ओके, जब हम देखते हैं कि बल्ब ग्लो हो रहा है, मीन्स कि ये टेस्टर जो है वर्क कर रहा है, अदरवाइज ये टेस्टर जो है वो वर्क नहीं कर रहा है, ये टेस्टर जो है वो ख़राब हो चुका है। ओके, not working भाई। तो हम लोग टेस्टर का जब बनाते हैं या फिर टेस्टर का यूज़ करते हैं तो इसी तरह से करते हैं कि बल्ब ग्लो कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो अगर बल्ब ग्लो कर रहा है तो टेस्टर सही है और नहीं तो नहीं कर रहा है। ओके, तो आगे देखते हैं अब। तो हम अभी तक जो भी टेस्ट किए वो सारा का सारा सॉलिड फॉर्म में टेस्ट किए थे। Okay, as far we have tested the substances they were in solid form. Let us see and check whether liquid और एयर are conducting और नॉन कंडक्टिंग। जैसे कि आपको पता है कि नॉर्मली जो चीज़ें हैं, जो सब्सटेंसेस है, they occur in three form, solid, liquid and gas. Okay, अभी तक हम सॉलिड चीज़ें का उपयोग किए अभी तक, जैसे कि ग्लास, जैसे कि सॉलिड था, और हमने किसके बारे में पढ़ा? वुड के बारे में पढ़ा, वुड भी सॉलिड था। उसके बाद रबर के बारे में पढ़े, रबर भी सॉलिड था। ओके, तो अभी तक हम जितना भी पढ़े वो सारा सॉलिड के बारे में पढ़े थे, सॉलिड सब्सटेंसेस के बारे में पढ़े थे। अब हम लोग जानते हैं कि लिक्विड भी जो होता है और या फिर गैस जो होता है वो भी सब्सटेंसेस, जो लिक्विड सब्सटेंसेस या फिर गैस का सब्सटेंसेस ये भी इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकता है। हम लोग चेक करते हैं, हम यहाँ पे स्टडी करेंगे इसके बारे में। जैसे कि इस फिगर में आप देख रहे हैं ये डिस्टिल्ड वाटर है। Okay, are you know that it is liquid. जैसे ही आपके पास एक और पिक्चर है आपके पास जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, it is a liquid. Okay, तो आप इस फिगर में देख रहे हैं कि जो लिक्विड और एयर जो कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी करते हैं या नहीं करते, हम देखते हैं पहले इसमें टेस्ट करते हैं। तो पहले हम चेक करते हैं कि do liquids conduct electricity, क्या लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं। तो कभी भी आप इसको चेक करना चाहे कि कोई भी लिक्विड जो है वो इलेक्ट्रिसिटी पास होने देता है, तो आप कभी भी आपको चेक करना होगा, ठीक है, करता है या नहीं करता है, इसको अगर चेक करना है तो आप इस ऑपरेटर को ऐसे सेट करना है जैसे कि आप इस फिगर में देख रहे हैं। ओके, क्या किया इस फिगर में हमने हमने एक कंटेनर लिया, ओके, जिसके अंदर आप देख पा रहे हैं कि लिक्विड है। ओके, तो कोई भी आपने लिक्विड इसके अंदर ले लिया, जैसे कि इस एक्टिविटी के लिए हमने जो लिक्विड लिया है वो क्या, lemon juice, that is the lemon juice. Okay, हमने नींबू को पानी के अंदर, नींबू के रस को पानी के अंदर घोल करके एक सॉल्यूशन बना लिया, ठीक है, जो लेमन जूस है उसको हमने इस कंटेनर के अंदर रख दिया। ओके, हम क्या किए इसको, ये जो वायर्स है, वायर्स से एक कनेक्शंस बनाए। What is, what is this is bulb. Okay, ये हमारे पास क्या बल्ब है। ओके, तो ये हमारे पास ये क्या है, ये हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी का सोर्स है जो बैटरी है। ओके, इलेक्ट्रिसिटी का सोर्स है जो बैटरी है, that is a battery. Battery को हम हमेशा इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मतलब होता है ये बैटरी का ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये बैटरी का निगेटिव टर्मिनल है। ओके, अब हमने बैटरी को बल्ब और सॉल्यूशन के साथ वायर के थ्रू कनेक्ट कर दिए। जैसे कि आप देख रहे हैं ये एक वायर है, इस वायर को हमने बीच में से ब्रेक कर दिया और एक हिस्सा हमने वायर का इस कंटेनर में डाल दिया लेमन जूस में, और दूसरा हिस्सा हमने लेमन जूस के अंदर ही ब्रेक करते हुए इसको बल्ब के साथ कनेक्ट करते हुए हम इसको बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिए। क्लियर है? ये बैटरी है, ठीक है, बैटरी के साथ ये वायर जो है कनेक्ट वायर होते हुए वायर कहाँ जा रही है, लेमन जूस के कंटेनर में।
यहाँ पे इसका हिस्सा कटा हुआ है और वायर का दूसरा हाफ जो है वो इसी के अंदर डिप्ड है और किसके साथ कनेक्ट है, बल्ब के साथ कनेक्ट है और बल्ब किसके साथ कनेक्ट है, बैटरी के साथ। ओके, तो ये ऑपरेटर से इस तरह से कनेक्ट है, इस तरह से ज्वाइंट है, देख रहे हैं यहाँ पे इस फिगर में। तो जो हम लेमन जूस इसमें लिए, यहाँ पे हम दूसरा भी लिक्विड ले सकते हैं यहाँ पे। तो हम एक्टिविटी हम यहाँ पे लेमन जूस को टेस्ट करना चाहते हैं कि ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है या फिर नहीं करता है। तो हम इस तरह से इसको ज्वाइन कर लिए हैं। तो हम देखते हैं कि कैसे पता लगता है कि ये जो है लिक्विड जो है वो कंडक्टिंग या नॉन कंडक्टिंग है। ओके, तो हम देखें कि अगर ऐसा ऑपरेटर सेट करने के बाद अगर बल्ब ग्लो करता है, अगर ये बल्ब जो है वो जल रहा है, ओके, अगर ग्लो करने लगे तो इसका मतलब ये है कि सॉल्यूशन जो है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रहा है, ये क्या है, कंडक्टर। अगर बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, ठीक है, अगर बल्ब ग्लो ग्लो नहीं कर रहा है that means कि ये solution do not conduct electricity. Okay, तो सिंपल सी बात है कि कि आपको जब भी किसी चीज़ को चेक करना है, किसी भी लिक्विड को चेक करना है, कंटेनर में लीजिए, ठीक है, और वायर के एंड्स को ब्रेक करके कंटेनर के अंदर डालिए, ठीक है, और फिर से दूसरे, दूसरा एंड जो है उसको भी इस कंटेनर में डिप करना है और बैटरी से इसको जोड़ने के बाद बल्ब जो है वो ग्लो करता है तो ये सॉल्यूशन कंडक्टिंग है, अगर नहीं ग्लो करता है तो ये सॉल्यूशन जो है वो नॉन कंडक्टिंग है। ओके, तो यहाँ पे किस तरीके से आपको पता लगता है कि आप सोच रहे हो कि वायर के को तो हमने तोड़ दिया, यहाँ से काट दिया है, लेकिन फिर भी बल्ब जो है वो ग्लो कर रहा है, है ना, किसी केस में ग्लो कर रहा है, किसी केस में ग्लो नहीं कर रहा है। तो sometimes you will see that कि बल्ब जो है वो ग्लो करते रहता है। जैसे कि लेमन जूस लिए तो बल्ब जो है ग्लो कर रहा है, इसी में सपोज करते हैं कुछ और ले लेते हैं तो हो सकता है कि बल्ब यहाँ पे नहीं जले, नहीं ग्लो करे। तो ये एक मैटर सिर्फ सर्किट का ये सर्किट होता है कि जो आपने ज्वाइन कर रखा है इसको, अगर ये सर्किट कंप्लीट है, मतलब सर्किट अगर कंप्लीट हो जाता है तो कंप्लीट का मतलब ये है कि सारे गुड कंडक्टर्स आपस में ज्वाइंट हो। जैसे कि ये वायर है, ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, और ये जो इलेक्ट्रिसिटी का जो गुड कंडक्टर होता है उसके बाद वाटर जो है ये भी गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। ओके, जैसे कि डिस्टिल्ड वाटर होता है वो नहीं होता। ये अगर बल्ब ग्लो कर रहा है यहाँ पे, मतलब कि ये इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर है, है ना। तो अगर सर्किट जो है यहाँ पे अगर ब्रेक हो जाता है, ठीक है, अगर वायर के एंड को अगर हम लोग तो रखें यहाँ पे तो क्या होता है, और ये कंडक्टिंग है तब तो बल्ब ग्लो करेगा, अगर नहीं है तो नहीं करेगा। ओके, ये सॉल्यूशन जो है आपस में कंडक्टिंग है तो इसका मतलब है कि ये सर्किट जो है बना हुआ है, है ना, तो बल्ब ग्लो करेगा। ओके, आपस में ये वायर ज्वाइन नहीं है, अगर सर्किट ग्लो हो गया, ठीक है, सर्किट अगर ब्रेक हो गया तो लाइट जो है वो नहीं ग्लो करेगा। ओके, तो उसका मतलब ये होगा कि ये पुअर कंडक्टर होगा। ओके, तो लेमन जूस जैसे कि आप देखें कि ये ऑपरेटर सेट किए तो बल्ब ग्लो करने लगा, तो इसका मतलब ये होता है कि लेमन जूस जो है वो कंडक्टिंग है। Okay, it is a good conductor of electricity.
और इससे आपको ये भी पता लगा है कि liquids can actually conduct electricity, but there are few electricity sorry few liquids which can not conduct electricity. जो कौन कौन नहीं करते हैं कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी को, उसको भी हम लोग देखेंगे आगे। ओके, कि मतलब कि ये कि वो पुअर कंडक्टर होते हैं। जैसे कुछ कंडक्टर होते हैं, ऐसे लिक्विड भी कुछ जो होते हैं वो पुअर कंडक्टर होते हैं। ओके, तो अब हमें ये जानना है कि ये जो बल्ब है ये ग्लो क्यों करने लगा। ओके, अब क्या हुआ कि जैसे कि हम आपको बताएँ कि सर्किट कंप्लीट हो गया, इसलिए बल्ब जो है वो ग्लो होने लगा। अगर सर्किट जो है वो इनकम्प्लीट हो जाता, मतलब कि कहीं से अगर ब्रेक हो जाता तो बल्ब ग्लो ग्लो नहीं करता। जैसे कि आपको यहाँ पे पता है कि एक और इसके पीछे एक लॉजिक है, एक तो कंप्लीट और इनकम्प्लीट का एक एक रीजन है, दूसरा जो है वो क्या है, ये सर्किट जब जुड़ा हुआ होगा तो करंट अगर फ्लो करेगा तो बल्ब ग्लो करेगा। अगर सर्किट कहीं से अगर ब्रेक हो जाता है तो इनकम्प्लीट सर्किट होने के कारण ये जो है बल्ब ग्लो नहीं करेगा। एक और लॉजिक है इसके पीछे जिससे कि हम बता सकते हैं कि बल्ब ग्लो करेगा या नहीं करेगा। अब देखिए कि जब भी कहीं से करंट फ्लो करता है, आप याद रखना है आपको कि जहाँ से भी करंट अगर फ्लो करता है तो करंट के दो इफ़ेक्ट रहते हैं। एक तो करंट का इफ़ेक्ट है हीटिंग इफ़ेक्ट, मतलब कि वो चीज़ को गर्म कर सकता है, और एक इफ़ेक्ट जो है वो मैग्नेटिक इफ़ेक्ट है, मतलब कि वहाँ पे अगर आप कोई भी मैग्नेटिक मेटल रख दो तो आप उसके अंदर रिफ्लेक्शन देखोगे, है ना। अभी करंट फ्लो कर रहा है तो दोनों इफ़ेक्ट जो हम मोस्टली देखते हैं, हीटिंग इफ़ेक्ट और मैग्नेटिक इफ़ेक्ट देखते हैं। अब इसका जो लॉजिक है कि बल्ब ग्लो करेगा या नहीं करेगा, ये हीटिंग इफ़ेक्ट के बेसिस पे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अभी हमने बोला कि जैसे कि करंट अगर फ्लो कर रहा है और ये सब्सटेंस जो कंटेनर में लिया है, अगर ये गुड कंडक्टर है, ठीक है, तो क्या होगा कि ये करंट फ्लो करेगा, अपने में से करंट को फ्लो करवाएगा और हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होगा उसमें से, ठीक है। हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होने करके जो बल्ब का फिलामेंट है, ठीक है, जैसे ये बल्ब है और बल्ब के अंदर फिलामेंट होता है, ओके, तो हीटिंग इफेक्ट करके ये बल्ब का जो फिलामेंट है वो गर्म हो जाएगा बहुत हाई टेम्परेचर पे। जैसे जैसे करंट की वैल्यू बढ़ती जाएगी हीट भी बढ़ती जाएगी, हीट बढ़ेगी तो फिलामेंट भी गर्म हो जाएगा और हाई टेम्परेचर पे गर्म होने की वजह से it starts glowing, ये जलना शुरू हो जाएगा, तभी हमको पता लगेगा, ठीक है। पहली बात कि ये सर्किट कंप्लीट होना बहुत ज़रूरी है। अगर सर्किट कंप्लीट है, ठीक है, अगर करंट फ्लो हो रहा है, अगर सर्किट कंप्लीट नहीं है तो चाहे ये लिक्विड कंडक्टिंग हो, और जैसे सपोज कि यहाँ से वायर जो है ब्रेक हो गया, तो इसका मतलब चाहे ये सॉल्यूशन कंडक्टिंग है तो भी करंट जो है वो फ्लो नहीं करेगा, बल्ब ग्लो नहीं करेगा।
ठीक है, तो पहली बात कि सर्किट कंप्लीट होना चाहिए सर्किट, और दूसरा क्या कि देखना हमको यह है कि वायर जो है या फिर जो उसमें जो लिक्विड है वो कंडक्टर है या नहीं। जैसे कि ये लेमन जूस यहाँ पे कंडक्टर था तो बल्ब क्यों ग्लो हुआ ये भी हम देखेंगे। बल्ब इसलिए ग्लो हुआ क्योंकि जब करंट फ्लो हुआ तो करंट का जो इफेक्ट होता है हीटिंग इफेक्ट, जब करंट यहाँ से फ्लो हुआ तो बल्ब का जो फिलामेंट था वो हीटअप हो गया, है ना। हीटिंग इफेक्ट की वजह से ये क्या हुआ, ग्लो करना शुरू हो गया। पर अगर हम माने कि करंट जो है इस सर्किट में बहुत वीक होता, जैसे कि इस सर्किट में करंट जो है वो बहुत वीक होता, तो क्या होता कि फिलामेंट उतना हीट नहीं होता और ये ग्लो नहीं करता। ओके, तो इसका मतलब कि एक तो गुड कंडक्टर और एक पुअर कंडक्टर से आप रिलेट कर सकते हो कि बल्ब ग्लो करेगा या नहीं करेगा। और दूसरी बात कि कंप्लीट सर्किट और इनकम्प्लीट सर्किट से आप इंडिकेट कर सकते हो कि बल्ब ग्लो करेगा या फिर नहीं करेगा। तीसरी बात यह है कि चाहे वो चीज़ गुड कंडक्टर है लेकिन उसमें जो करंट जो अगर मतलब उसमें करंट भी सफिशिएंट होना हो होना चाहिए ताकि वो हीट हो सके फिलामेंट और वो जो है बल्ब जो है वो ग्लो हो पाए। ओके, तभी बल्ब जो है वो ग्लो होएगा। अगर करंट वीक है तो फिलामेंट उतना हीटअप नहीं हो पाएगा और जो है बल्ब वो ग्लो नहीं होगा या फिर लाइट जो होगा वो बहुत कम होगा बल्ब का। ओके, तो आपको ध्यान में रखना है कि complete and incomplete, good conductor and poor conductor, इसको ध्यान में रखना है। Strong current and weak current को भी सर्किट में, और इफेक्ट्स ऑफ करंट जो क्या होता है, heating effect as well as magnetic effect. Okay, heating effect तो आपने देख लिया, तो ये करंट फ्लो किया, फिलामेंट हीटअप हुआ और तभी तो बल्ब जो है वो ग्लो करने लगा। तो मतलब कि करंट का करंट मतलब कि बल्ब जलने का मतलब है कि हीटिंग इफेक्ट हुआ। अब मैग्नेटिक इफेक्ट हम लोग आगे देखेंगे कि कैसे कि हम लोग इसको भी फ्री कर सकते हैं, ये भी हम आगे पढ़ेंगे। I think you will got it. तो सारे लिक्विड्स जो है वो नहीं भी कंडक्टर होते हैं ना, बैड कंडक्टर्स भी होते हैं, है ना। गुड कंडक्टर्स जो होते हैं वो उनका जो कंप्लीट जो होता है वो सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ है, मीन्स की जो एक्टिविटी जो हम कर रहे हैं वो बल्ब जो है वो ग्लो करेगा, है ना। स्ट्रॉन्ग होने की वजह से हम लोग पता करते हैं कि बल्ब ग्लो करेगा या फिर कितना ग्लो करेगा, है ना। तो हम लोग टेस्ट कर सकते हैं इस सहायता से। आप लोग देखे थे, अब आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हमने डिस्कस किया कि सर्किट के अंदर स्ट्रॉन्ग करंट भी हो सकता है, सर्किट के अंदर वीक करंट भी हो सकता है। ओके, तो स्ट्रॉन्ग करंट को चेक करने के लिए हम लोग जैसे कि पढ़ चुके हैं, we have tested. और दूसरी चीज़ हमने एक और चीज़ पढ़े कि स्ट्रॉन्ग करंट को टेस्ट करने के लिए जैसे कि हमने बोला कि बल्ब ग्लो भी करने लगेगा और बल्ब ग्लो कर रहा है तो इसका मतलब कि स्ट्रॉन्ग करंट है और उसके अंदर बल्ब जो है अप्लायंसेज जो है वो अच्छे से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रहा है। तो हो सकता है कि जैसे कि आपके पास कोई ऐसा भी चीज़ हो सकता है, कोई ऐसा सब्सटेंस हो सकता है जो कंडक्टर हो, ओके, जो कि कंडक्टर हो, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता हो, लेकिन उसके अंदर जो अमाउंट ऑफ करंट है जो उसमें फ्लो कर रहा है, सपोज़ कि वो वीक हो, उसमें करंट बहुत कम मात्रा में पास कर रहा हो, जिसके कारण बल्ब जो है वो ग्लो नहीं कर रहा हो, जिसके कारण बल्ब जो है वो ग्लो ग्लो नहीं कर रहा हो। तो इसमें ये तो नहीं है कि ये कंडक्टर नहीं है, मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर रहा है, वो तो कर रहा है, चाहे वो स्ट्रेंथ ऑफ करंट वीक है, लेकिन वो फिर फिर भी वो जो है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर ही रहा है, लेकिन करंट तो यहाँ पे मेरा ना वीक है। तो इसके लिए अलग से टेस्टर होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एल ई डी कहते हैं। इसका अलग से टेस्टर होता है जो वीक करंट को चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। ओके, इसको क्या कहते हैं, लीड कहते हैं, लाइट एमिटिंग डायोड। ओके, इसका मतलब होता है diode. Okay, light, L for light, E for emitting और D for diode. Okay, it is light emitting diode. इस तरीके से आपको दिखता है जैसे इस फिगर में आप देख रहे हैं, this is an LED. ये क्या है, एक एलईडी है, ठीक है। तो ये एलईडी को आप क्या कह सकते हैं कि इसको यूज़ करते हैं वीक करंट को चेक करने के लिए। तो देखते हैं कि ये किस तरह से बना होता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये रेड वाला जो सब्सटेंस है ये बल्ब इनसाइड है, इसके अंदर क्या है, बल्ब है। ओके, बहुत छोटा बल्ब होता है इसके अंदर। इसके जो दो लीड्स इसमें जो देख रहे हैं, इसमें दो लीड्स है, इसमें जो जो दो लाइन निकला हुआ आप जो देख रहे हैं ये क्या है, लीड है, ठीक है। वन लीड जो है वो ज़्यादा लंबा होता है, दूसरा लीड जो है, दूसरा लीड जो है वो छोटा है, है ना। तो एक लीड जो है इसमें लॉन्गर होता है और दूसरा लीड जो होता है वो स्लाइटली शॉर्ट होता है। ओके, जो लॉन्गर लीड होता है वो हमेशा बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट होता है। जैसे कि हम आपको बताए थे कि हमारे पास जो बैटरी है उसको हम इस तरीके से बनाते हैं, जिसमें ये जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल है और ये छोटी लाइन जो है वो नेगेटिव टर्मिनल है। जो लॉन्गर लीड है वो हमेशा कनेक्ट होगा पॉजिटिव, और जो शॉर्टर होगा वो छोटे से। जो शॉर्टर जो लीड है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये कहाँ से कनेक्ट होगा, ये नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट होगा। लॉन्गर लीड पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट होगा और जो स्मॉलर होगा, जो शॉर्टर होगा वो कनेक्ट होगा किससे, नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट होगा। तभी हम इसको नाम दे दिए हैं क्या, पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट होगा उसको एनोड बोल दिए, और जो नेगेटिव के टर्मिनल के साथ कनेक्ट होता है नेगेटिव के साथ उसको हम उसको क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं।
जब हम लोग इस चैप्टर को और भी जब पढ़ेंगे, ठीक है ना, एनोड और कैथोड के बारे में, तो क्यों इसको पॉजिटिव एनोड को और कैथोड को नेगेटिव बोला जाता है, ये हम लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल में जो कुछ भी होता है आप लोग अभी देखें, ओके। जो छोटी लीड है जो उसको क्या कहते हैं, नेगेटिव टर्म में इसको कनेक्ट करते हैं, जिसको कहते हैं कैथोड कहते हैं, ओके। और जो बड़ा होता है उसको क्या कहते हैं, एनोड कहते हैं, ओके। तो इस तरीके से एलईडी इस तरह से दिखता है। जैसे कि आप कहीं भी सर्किट में इसको चेक करना है तो आपको इस तरीके से आप अटैच कर देते हैं इसको। अगर इसका बल्ब ग्लो होने लगता है तो इसका मतलब है कि करंट है सर्किट में। अगर ये बल्ब ग्लो नहीं हो रहा तो इसका मतलब कि सर्किट में करंट नहीं है, okay. This is a device which is actually use to check in the circuit कि करंट है कि, लेकिन करंट क्या है, वीक है। कभी वीक करंट हो सर्किट के अंदर तो that can be checked by using this LED. इस तरीके से आपको याद रखना है कि LED specially use to check the weak current in the circuit, okay. तो अगर बल्ब ग्लो करता है मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी में इलेक्ट्रिसिटी है उसमें, अगर बल्ब ग्लो नहीं करता तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, ओके। अब आगे देखते हैं हम लोग, जैसे कि हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, उस एक्टिविटी में डिस्कस भी किए थे कि लिक्विड जो है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं कि नहीं करते हैं। चाहे वो चाहे सॉलिड को टेस्ट कर रहे हो, चाहे लिक्विड को टेस्ट कर रहे हो, चाहे गैस को टेस्ट कर रहे हो, तो कभी भी कोई भी सर्किट सर्किट है वो कंप्लीट होना चाहिए। सर्किट हमेशा क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए। कंप्लीट का मतलब है कि all connections are proper, okay. सारे के सारे कनेक्शंस जो है वो प्रॉपर प्रॉपर है, कहीं से ब्रेक नहीं है। जैसे कि आप इस फिगर में देख रहे हैं, ये बैटरी है, ये wires, wire is connected to a bulb, bulb के साथ ये वायर फिर से कनेक्ट हो रहा है यहाँ पे, और ये बैटरी के अंदर गया है। That means कि ये कहीं पे कोई भी वायर्स जो है यहाँ पे किसी तरह का ब्रेक यहाँ पे नहीं है, है ना। सर्किट में किसी तरह का ब्रेक नहीं है, सारा कनेक्शन जो है वो ज्वाइंट है। That is needed, है ना। कभी आप सर्किट यूज़ कर रहे हो कहीं भी तो वहाँ सर्किट क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, सारे कनेक्शंस प्रॉपर होने चाहिए। Incomplete circuit when all the connections are not proper, है ना, and there may be may be wire break, okay. तो आप यहाँ पे जैसे कि आपके पास ये बल्ब है, ये वायर है, ये wire attach to the battery, okay, और उसके बाद ये वायर है, बट वायर जो है वो बैट बल्ब के अंदर नहीं गया है, यहाँ से ब्रेक हुआ है वायर। तो कभी भी ये वायर जो है वो ब्रेक होता है तो इसका मतलब है कि सर्किट कंप्लीट नहीं है, सर्किट जो है वो टूट गया है। और टूटे हुए सर्किट को आप क्या बोलते हैं, ओपन सर्किट बोलते हैं। और इनकम्प्लीट सर्किट उसको बोलेंगे और इसमें करंट फ्लो नहीं करेगा, ओके, क्योंकि यहाँ पे वायर ब्रेक हो गया है। तो आपको याद रखना है कि कभी भी हम चाहते हैं कि सर्किट के अंदर करंट फ्लो करे तो वो क्या होना चाहिए, करंट अगर फ्लो करे तो वो सर्किट जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, पूरी तरह से क्लोज होना चाहिए, ठीक है। कंप्लीट सर्किट क्लोज होता है और ओपन होता है जो टूटा हुआ होता है वायर, है ना, इनकम्प्लीट होता है वो ओपन होता है, ओके। क्लोज होना चाहिए तो ये जो है वो कंप्लीट होगा, करंट फ्लो करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। अगर ओपन सर्किट रहेगा तो करंट सर्किट करंट जो फ्लो नहीं करेगा, ओके, ठीक है। तो इस चैप्टर में आज हम इतना ही पढ़ते हैं, अब आगे जो है वो नेक्स्ट डे पढ़ेंगे, ओके, जो है major difference between tap water and distilled water, okay. तो हम लोग इसके बारे में नेक्स्ट डे पढ़ते हैं, आज के लिए।